आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ। बायोग्राफी सीरीज रीस्टार्ट्स और हम बहुत सारे पर्सनालिटीज को कवर करेंगे। मैंने लगभग 2000 से ज्यादा बायोग्राफीज कवर की हुई हैं। अब बहुत बच्चे बोल रहे थे कि सर बाकी बायोग्राफीज कहाँ हैं। मैंने इस्लामिक इन्वेजन पे सीरीज कवर की थी, उसमें चार बायोग्राफी मिसिंग थी। तो आज से मैं उन चार बायोग्राफी अकबर, जहांगीर, शाहजहां और aurangzeb, aurangzeb को मैं इसलिए कवर कर रहा हूं क्योंकि अभी काफी इशू भी चल रहा है ज्ञानवापी मॉस्क का। तो आज हम बहुत सारी चीजें जानेंगे aurangzeb के बारे में। और कल हम करेंगे महाराज शिवाजी, मेरे आइडल महाराज शिवाजी, इनकी केस स्टडी होती है। उनसे बेहतरीन लीडर ना कोई हुआ है ना कोई होगा। तो पैरेलली महाराज शिवाजी ने नाक में दम कर दिया था aurangzeb की। कल हम उनके बारे में बात करेंगे। फिलहाल अभी aurangzeb के बारे में हम लेक्चर लेंगे। अक्सर इनके बारे में ये प्रख्यात है कि बहुत ही क्रूर राजा थे, तो हम दोनों को ही लेके चलेंगे। क्या ये क्रूर राजा थे या फिर एक कुशल शासक थे, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं। और इवेंट जो हुए एवरीथिंग ये डिसाइड आप ही करेंगे, लेकिन मैं आपको हिस्टोरिकल फैक्ट्स बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Study Glows हमारा चैनल है यार, इसको आप जरूर सब्सक्राइब करो, बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखिए आपका सहारा है, जून तक हमको एक मिलियन सब्सक्राइबर का टारगेट है। आप हमसे कैसे जुड़ सकते हैं, देखिए अभी चैनल की थोड़ी रीस्ट्रक्चरिंग चल रही है, तो एक बार ये थोड़ा मई तक रीस्ट्रक्चरिंग कंप्लीट हो जाए, वेबसाइट रेडी हो जाए, फिर हम आपको बताएंगे कि कैसे आप हमसे जुड़ सकते हैं। वैसे अभी हमने दो तीन लोगों को रिक्रूट किया है। और इंस्टा पे मुझे फॉलो करो, जो भी आपको पूछना हो आपसे मैं सवालों के जवाब भी दूंगा, आप यहां पे मुझसे पूछ सकते हो। जब तक वेबसाइट रेडी नहीं होती है तब तक pdf आपको यहां पे मिल जाएगी। जितनी भी बायोग्राफीज आएंगी वो थोड़े अलग फॉर्मेट में आएंगी, ठीक है। जो जैसे टिपिकल मैं बायोग्राफी कवर करता था वैसे नहीं, थोड़े अलग फॉर्मेट में आएंगी। और जो बायोग्राफीज हैं ये एक ही पार्ट में आएंगी, तो लेक्चर लंबा होगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पार्ट एक ही होगा। सबसे पहले आप मुगल एम्पायर के बारे में समझिए। मुगल एम्पायर आपको पता ही है कि एशिया से, मतलब सेंट्रल एशिया से भारत आया। मुगल एम्पायर से भारत में इस्लामिक इन्वेजन स्लेव डायनेस्टी से शुरू हो गया था, मतलब इस्लामिक रूल। ग्यारह सौ बानवे में फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन के बाद मोहम्मद ऑफ घोरी, जो अपनी सेना को अपने बच्चों, अपने अपनी सेना को अपना बच्चा कहता था, स्लेव्स कहता था, उनको लेके आया। और बारह सौ छह में पहली डायनेस्टी आती स्लेव डायनेस्टी। बलबन ने एक्सपेंशन किया बारह सौ नब्बे तक। बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक खिलजीज आए। तेरह सौ बीस से लेकर चौदह सौ तेरह तक तुगलक, चौदह चौदह सौ तेरह से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक सईद्स, और चौदह सौ इक्यावन से बारह बारह सौ पंद्रह सौ छब्बीस तक लोधीज। अब आप बोलेंगे सर आपको रटा कैसे है डेट? यार मैं पढ़ पढ़ के एक्चुअली मुझे रट गया है, इतनी बार मैंने लेक्चर्स लिए हैं कि मुझे रट गया सब कुछ। तो डेट्स आसान है इतना, देखो रटोगे ना तो कोई हिसाब किताब नहीं, मतलब सही नहीं बैठेगा। आप पढ़ते रहो, जितना ज्यादा पढ़ोगे, जितना ज्यादा चीजों को समझोगे, उतना ज्यादा डेट्स और सारी चीजें क्लियर होती है। 1526 में बाबर आता है। बाबर ने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत लड़ी। बाबर की बायोग्राफी ऑलरेडी कवर की है, आप देख लीजिएगा। और उसके बाद लगातार बैक टू बैक चार बैटल्स लड़ी। 1530 में बाबर का देहांत हो गया। 1530 के बाद आया हुमायूं। 1530 से लेकर 1540, 10 साल रूल रहा। हुमायूं कोई खास कुछ कर नहीं पाया था, बड़ा बदकिस्मत राजा इसको बोला जाता है। शेर शाह सूरी ने बैटल ऑफ चौसा कन्नौज के बाद इसको उखाड़ फेंका और ये भागा फिर अफगानिस्तान, फिर अरब, वहीं पे इसने रिफ्यूज ली। 1555 के दौरान ये दोबारा भारत आता है और अपनी खोई हुई किस्मत दोबारा जगाता है। लेकिन 1556 में एक ऐसा रूलर सामने आता है जो मुगलों की ईंट से ईंट बजाने को तैयार था। उसका नाम था हेमू विक्रमादित्य। विक्रमादित्य उसने टाइटल लिया था, हेमू, जो कि इनकी आर्मी का लीडर था। पहले जासूस था, मतलब पहले ऐसे बेचा करता था, कभी नमक बेच रहा है, कभी कुछ बेच रहा है। फिर जासूसी कुछ समय के लिए की, फिर आर्मी में आया मुगलों की, सॉरी सूर की, क्योंकि सूर डायनेस्टी थी, है ना। 1540 से लेकर 1555 तक सूर डायनेस्टी थी। और उसके बाद वो लीडर हो गया, रूलर हो गया। रूलर क्या मतलब पूरी आर्मी उसके साथ। इतना ज्यादा समझ लीजिए कि हेमू विक्रमादित्य के बारे में, हेमू विक्रमादित्य के बारे में यह बोला जाता था कि उसका नाम सुनते ही आर्मी रिट्रीट कर लेती है। आगरा में जब मुगलों से वो बैटल लड़ने गया तो आधी से ज्यादा आर्मी तो नाम सुन के ही कांप गई। इनफैक्ट जब सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत हुई, अगेन हम ये देखते हैं कि मुगल, मुगल की जो आर्मी थी उनकी हालत खराब हो गई, हार रही थी मुगल की आर्मी, लेकिन एक तीर आके लगा हेमू को, बदकिस्मत तीर, हेमू गिर गया और पूरी आर्मी फिर तितर बितर। वरना आज भारत का इतिहास कुछ और होता। अकबर आए, शहंशाह अकबर 1556, उनकी भी बायोग्राफी मैं अभी कवर कर दूंगा 3-4 दिन में ही। तो जब अकबर आए 1556 में तो 1605 तक रहे। अकबर का काफी सेक्युलर थोड़ा उनका, अ, कैरेक्टर था और भारत में बहुत तगड़े से एक्सपेंशन हुआ। लेकिन 1600, अच्छा ठीक है, लेकिन अभी हम बाद में ऐड करते हैं। 1605 के बाद आए जहांगीर, फिर शाहजहां। शाहजहां का बेटा था, सबसे छोटा बेटा aurangzeb. शाहजहां के वैसे 6 बच्चे थे, जिसमें से 4 बेटे थे।
शाहजहां ने भारत का तक, एकदम भारत की किस्मत बदल दी। ताजमहल बनाया, मोती मस्जिद बनाया, ज्वेलरी का शानदार काम। शाहजहां के टाइम पे भारत का पूरी दुनिया में जो कंट्रीब्यूशन था जीडीपी में वो वन बाई थर्ड था। इतना ज्यादा भारत के कपड़ों को, भारत के काम को पसंद किया जाता था। पूरी दुनिया भर से भारत एक्सपोर्ट करता था पूरी दुनिया भर को। खूबसूरत, खूब पैसा कमाया। शाहजहां के बच्चा नहीं हो रहा था, बहुत मिन्नतें मांगी शाहजहां ने। फाइनली जाके उसका पहला बेटा हुआ दारा शिकोह। aurangzeb आप देख रहे हो, दारा शिकोह पे अभी हम आएंगे। उसका पहला बेटा दारा शिकोह हुआ। ये aurangzeb ने, ये जो आप ऑरेंज में देख रहे हो ना, ये अंपायर ऐड किए थे, यानी कि aurangzeb और अकबर ने मुगल साम्राज्य को एक्सपैंड किया था और aurangzeb ने ये साउथ तक चला गया था, ठीक है। तो उस पे उसको भी अभी हम बताएंगे इसकी मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट। अब जब शाहजहां ने मिन्नतें मांगी तो दारा शिकोह का जन्म हुआ और दारा शिकोह की biography मैंने कवर किया। दारा शिकोह एक बहुत ही कुशल राजा बनता, बनता क्यों? दारा शिकोह संत किस्म का आदमी था। शाहजहां दारा शिकोह से सबसे ज्यादा प्यार करता था क्योंकि पहला बेटा। दूसरी चीज यह है कि दारा शिकोह के एक हाथ में कुरान रहती थी, एक हाथ में गीता। उसने उपनिषदों का ट्रांसलेशन किया है, उसने हिंदुओं के सारे स्क्रिप्चर्स पढ़े, इस्लाम के सारे स्क्रिप्चर्स पढ़े। एक्सट्रीमली इंटेलेक्चुअल इंसान, एक बहुत ही पीस लविंग इंसान जो हर किसी का चहेता था। अब शाहजहां चाहता था कि दारा शिकोह भारत का एम्परर बने। इसमें एक मूवी आ रही है तख्त, और मैं बहुत एक्साइटेड उस मूवी को देखने के लिए क्योंकि इसमें aurangzeb और दारा शिकोह की दुश्मनी बताई है। तो दारा शिकोह राजा बनता लेकिन बना नहीं, सामने aurangzeb था। aurangzeb के बारे में बात करते हैं। 3 नवंबर 1618 में aurangzeb का जन्म हुआ, दाहोद गुजरात। एक बहुत ही बदकिस्मत जिंदगी के साथ aurangzeb पैदा हुआ था। यह तीसरा बेटा था और छठा बेटा था शाहजहां और मुमताज महल का, छोटा बेटा था aurangzeb. हम ये देखते हैं कि शाहजहां को मुगल एम्परर 1628 में ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया। देखिए, मुगलों में भी जब सत्ता का हस्तांतरण हुआ तो आप ये समझिए कि पावर स्ट्रगल हमेशा हुई है। aurangzeb को शाहजहां कभी पसंद नहीं करता था। इनफैक्ट aurangzeb कभी भी अपने पेरेंट्स के साथ ज्यादा रहा ही नहीं। aurangzeb को भी शिक्षा दी गई अरबिक और पर्शियन में, ठीक है।
अब दोस्तों aurangzeb से रिलेटेड बहुत सारी कहानियां हैं। जब aurangzeb 15 साल का था तो aurangzeb को बहादुर का टाइटल मिला, ब्रेव, और इसके पिताजी ने दिया था। एक बार एक वॉर एलिफेंट लगभग aurangzeb के ऊपर चढ़ ही गया था। देखिए वॉरियर क्वालिटीज aurangzeb में शुरू से ही दिखने लगी। तो एक बार क्या हुआ कि aurangzeb के ऊपर लगभग जो हाथी वो चढ़ ही गया था, लेकिन aurangzeb बड़ी बहादुरी से उस हाथी के ऊपर चढ़ा और उसके हाथ में स्टिक थी और उस स्टिक के थ्रू उस हाथी को कंट्रोल कर लिया। तो बड़े खुश हुए aurangzeb के पिताजी और बहादुर का टाइटल दिया, सोने दिए, गिफ्ट दिए। लेकिन दोस्तों ये तो सिर्फ शुरुआत थी, अभी बहुत कुछ होना था। हम इसके अर्ली मिलिट्री कैंपेन्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बुंदेला वॉर। aurangzeb को देखिए, aurangzeb वॉरियर था, एक तरफ दारा शिकोह पढ़ता जा रहा है, पढ़ता जा रहा है। दारा शिकोह के बारे में बोला जाता है कि बहुत बड़ा मिलिट्री कमांडर नहीं था, बिल्कुल सही बात है, लेकिन खराब भी नहीं था, एक एफिशिएंट मिलिट्री कमांडर था, अच्छा मिलिट्री कमांडर था, लेकिन aurangzeb के टक्कर का नहीं था। क्यों? देखिए दो भाई हैं, एक aurangzeb एक दारा शिकोह। दारा शिकोह को पढ़ाई में घुसेड़ दिया है कि बेटा बस तुम पढ़ो, इंटेलेक्चुअल लेवल पे वो शानदार, लेकिन जो इंसान बहुत पढ़ता है, आप ये भी देखो ना, वो बहुत ही पीसफुल होता जाता है, वो शांत होता जाता है। aurangzeb को शुरुआत से ही वॉर में भेज दिया था कि तुम जाके, तुम्हारा काम ही है कि तुम एक्सपैंड करो, और उसने बहुत कुछ झेला। इसीलिए aurangzeb एक बहुत ही जबरदस्त मिलिट्री कमांडर बना। aurangzeb को सेना का चार्ज दिया गया, कार्यभार दिया गया और बुंदेलखंड भेजा गया। ओरछा कमेर जूजर सिंह ने रिबेलियन कर दिया था, बहुत सारे रिबेलियन होने वाले हैं। ओरछा में जूजर सिंह ने जब रिबेलियन किया तो उसके बाद aurangzeb को भेजा गया और aurangzeb वहां पे रहा, फाइटिंग से तो दूर रहा, लेकिन हां उसने मुगल आर्मी को गैदर करने में बहुत ही शानदार काम किया। और 1635 में सिर्फ और सिर्फ 17 साल की उम्र में aurangzeb ने ओरछा पे कब्जा जमा लिया और जूजर सिंह को पावर से हटा दिया। इससे इतना ज्यादा खुश हुआ शाहजहां कि aurangzeb को बोला कि तुम वाइसरॉय ऑफ the Deccan बन जाओ 1636 में। और यहां से aurangzeb की असली मिलिट्री कैंपेन शुरू होती है। देखिए डेक्कन बड़ा मुश्किल था। डेक्कन में क्या था ना कि इस समय निजाम शाही थी, है ना, डेक्कन में डेक्कन बटा हुआ था। aurangzeb को डिस्पैच किया था 1636 में ताकि निजाम शाही डायनेस्टी को खत्म कर दो। इसी दौरान aurangzeb ने शादी भी की सफाविद प्रिंसेस दिलरास बानू बेगम, जिसको राबिया उद दुरानी भी बोला जाता है। यह इनकी पहली वाइफ थी और सबसे ज्यादा प्यार aurangzeb इसी से ही करता था।
हालांकि aurangzeb की और भी मतलब काफी ज्यादा, अ, रहे हैं रिश्ते सबसे, खैर वो राजा महाराजा के होते ही थे, उसमें क्या ही, लेकिन फिर इसको डिसमिस कर दिया गया। अब देखिए, अ, इसको कुछ बोल, कुछ लोग बोलते हैं कि aurangzeb की अजीबोगरीब बिहेवियर की वजह से शाहजहां ने इसको डिसमिस किया। कुछ लोग बोलते हैं कि aurangzeb बिल्कुल एक फकीर हो गया था, उसने लग्जरी की लाइफ छोड़ दी थी, इसलिए उसको डिसमिस किया। 1645 में इसको कोर्ट में आप 7 महीने के लिए तुम कोर्ट में नहीं आ सकते इसके बिहेवियर की वजह से। 1647 से इसका करियर शुरू होता, प्रॉपर करियर, करियर शुरू हो चुका है। लेकिन अब दोस्तों aurangzeb को काफी गवर्नरशिप दी जाएंगी। इसको सबसे पहले बल्ख का गवर्नर बनाया गया, जो पहले बल्ख का गवर्नर मुराद बख्श था। मुराद बख्श कौन है? सबसे छोटा बेटा शाहजहां का, मैंने सबसे छोटा बेटा शायद aurangzeb बोला था, I am sorry, ये तीसरा बेटा था, सबसे छोटा बेटा था मुराद बख्श शाहजहां का, तो वो बल्ख का गवर्नर था, उसको हटा के aurangzeb को लाया गया, क्योंकि मुराद बख्श बहुत ही इनएफेक्टिव था। जहां पे देखिए इफेक्टिवनेस की जहां पे बात आती थी ना, तो aurangzeb से बेहतरीन कोई नहीं था, इसीलिए aurangzeb को लाया गया। फिर उसके बाद जहां इसको भेजा जाता था वहां पे ये अपनी एफिशिएंसी साबित करता था, उस एरिया को जीत लेता था। ऐसे ही धीमे धीमे aurangzeb को मुल्तान और सिंध का भी गवर्नर चुना गया, यानी कि आज का जो पाकिस्तान का एरिया है वो पूरा aurangzeb को ही दे दिया गया था। सफाविद का खतरा मंडरा रहा था, aurangzeb कांधार गया, उनको खदेड़ के आ गया। लॉजिस्टिक प्रॉब्लम्स भी उस समय बहुत हो गई, aurangzeb ने उसको भी सही कर लिया। यह सब करने के बाद aurangzeb को फिर से डेक्कन का वाइसरॉय बनाया गया, लेकिन बाद में aurangzeb को दारा शिकोह ने रिप्लेस कर लिया। बस यहां पे aurangzeb तिलमिला गया, और aurangzeb दारा शिकोह से बहुत चिढ़ता था, क्योंकि मैंने बताया ना शाहजहां सबसे ज्यादा प्यार दारा शिकोह से करता था। खूब भाई होता ही है ना यार, देखो ये घर घर की कहानी है। एक घर में अगर दो बेटे, एक बहुत पढ़ने वाला है और दूसरा लड़ाई झगड़े में रहता है, और यहां पे परिवार को पता है कि अगर कोई भी मुसीबत आएगी तो जो लड़का लड़ाई झगड़ा करने वाला है, जिस लड़के के कॉन्टैक्ट्स हैं, वही काम आएगा। लेकिन उसके बावजूद अरे मेरा बेटा तो आईएएस की तैयारी कर रहा है, वो तो आईएएस का इंटरव्यू देके आया है, छोटी बेटा तो बकवास, ये तो बस लड़ाई झगड़े में ही रहता है, अक्सर <laughs> यही बोला जाता है। यही शाहजहां के साथ था। शाहजहां की जब मीटिंग होती थी तो बहुत दारा शिकोह का गुणगान करते थे और aurangzeb को क्रेडिट दिया ही नहीं जाता था। तो धीमे धीमे aurangzeb दारा शिकोह से बहुत ज्यादा जलने लगा। फिर एक ऐसा इवेंट होता है जब aurangzeb का और मूड खराब हो गया। हुआ क्या दोस्तों कि aurangzeb यहां पे बीजापुर और गोलकोंडा की जो डायनेस्टीज थे मुगल्स के साथ उनके काफी डिफरेंसेस होगा। और ध्यान दीजिएगा ये 1950s का वक्त है जहां पे शिवाजी का भी उदय हो रहा है। तो आदिल शाही डायनेस्टी और कुतुब शाही डायनेस्टी दोनों ही का ही मूड, मतलब काफी उन्होंने मुगल्स को बोला कि हम तुमसे कुछ खास दोस्ती वोस्ती नहीं रखना चाहते, टैक्स वैक्स भी काफी काफी डिस्प्यूट हो गया था। तो काफी नेगोशिएशंस हुए लेकिन वो माने नहीं, तो मुगल्स ने अटैक कर दिया बीदर पे। बीदर एक महीने की, मतलब लगभग एक महीने की लड़ाई चली और aurangzeb ने इसको कैप्चर कर लिया। मुगल्स ने बीदर को कैप्चर कर लिया। अब जब aurangzeb को लगा कि पूरे बीदर को हम जीत सकते हैं, तभी शाहजहां ने नेगोशिएशन स्टार्ट कर दिए। तब यहां पे aurangzeb का मूड खराब हो गया कि मेरा पिता पागल हो चुका है, जब हम पूरे एरिया को जीत सकते थे क्या नेगोशिएट करने की जरूरत थी। और यहां से शुरू होता है दोस्तों वॉर ऑफ सक्सेशन। शाहजहां चाहते थे कि उसका बेटा दारा शिकोह बने, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था aurangzeb. अब चार बेटों के बीच में दारा शिकोह, शाह शुजा, मुराद बख्श और aurangzeb, वॉर ऑफ सक्सेशन शुरू होता है। अब aurangzeb तो वैसे ही बहुत खतरनाक था, उसको तो पता ही था कि वो पता नहीं क्या कर देगा। तो aurangzeb ने बोला कि एक ही तरीका है, सबको खत्म करो। aurangzeb ने एक स्ट्रैटेजी अपनाई कि पहले पिताजी को खत्म करो और उसके बाद भाइयों को खत्म करो, जान से ही मार दो। सतीश चंद्रा ये बोलते हैं, जो बहुत बड़े हिस्टोरियन हैं, कि यहां पे aurangzeb के बहुत ही पावरफुल कनेक्शंस थे। और देखिए मिलिट्री चाहती थी कि aurangzeb आए, क्योंकि aurangzeb जो है उसके मिलिट्री से बहुत बढ़िया कनेक्शंस थे। ज्यादातर ज्यादा समय पे नेतृत्व aurangzeb ने ही किया था, तो मिलिट्री को पता था कि एक अच्छा लीडर aurangzeb ही साबित हो सकता है। लेकिन दारा शिकोह के भी बहुत ज्यादा सपोर्टर्स थे और बाकी दो बेटे इतने कोई खास कंपीटेंट नहीं थे, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे। भाई aurangzeb एकदम कट्टर, इस्लाम को मानने वाला एकदम कट्टर, वहीं दारा शिकोह बहुत ही ज्यादा इंटेलेक्चुअल, सेक्युलर। मैंने बोला ना कि अगर दारा शिकोह आ जाता तो भारत का इतिहास आज कुछ और ही होता। शिवाजी को लड़ाई नहीं करनी पड़ती, सिखों को दिक्कतें नहीं होती, लेकिन आया कौन? aurangzeb. लेकिन ठीक है, aurangzeb ने बोला था कि मेरी सबसे बड़ी गलती कि भाई महाराज शिवाजी से भिड़ गया। मैंने शायद शिवाजी बोल दिया था, I am sorry. उनको हमेशा शिवाजी आगे हमेशा महाराज लगाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वो डिजर्व करते हैं, महान लीडर भारत के। उनकी बात हम कल करेंगे।
तो अब दोस्तों शाहजहां की मौत की खबर फैल गई सोलह सौ सत्तावन में। जब ऐसा हुआ, शाहजहां मरा नहीं था, लेकिन शाहजहां की मौत की खबर मतलब र्यूमर फैल गई, अफवाह फैल गई। अब जब ऐसा हुआ तब यहां पे जो चार बेटे थे, चारों के चारों, मतलब दारा शिकोह तो खैर शाहजहां के पास था, लेकिन बाकी तीनों को यह लगा कि अब दारा शिकोह एम्परर हो जाएगा, तो तीनों ने आजादी घोषित कर ली कि मैं अपनी अपनी जगह का एम्परर हूं। और अब तीनों में वॉर ऑफ सक्सेशन होगा। तीनों में दोस्तों पहले मुराद का काम खत्म किया, उसके बाद शाह शुजा का काम खत्म किया aurangzeb ने। बड़ी लंबी चौड़ी कहानी है दोस्तों, लेकिन वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप इतना समझिए कि पहले मुराद बख्श और फिर शाह शुजा, दोनों का काम खत्म, बचा दारा शिकोह। शाहजहां ने जब अपनी हेल्थ को, जब ऐसा सब बाद में पता चला र्यूमर है, और जब वो एकदम हेल्दी हुआ, क्योंकि शाहजहां बीमार पड़ गया तो र्यूमर फैल गई कि शाहजहां मर गया, लेकिन जब वो वापस उसने पूरी हेल्थ गेन की, जब उसमें इम्यूनिटी डेवलप हो गई, तब उसने ये बोला कि बस बहुत हो गया है और दारा शिकोह को ही हम एम्परर बनाते हैं। इसका aurangzeb और ज्यादा तिलमिला गया। फाइनल दोस्तों बैटल होती है aurangzeb और दारा शिकोह की, बैटल ऑफ समूहगढ़, ठीक है, सोलह सौ अट्ठावन में, मई सोलह सौ अट्ठावन में लड़ी गई। और aurangzeb ने वैसे ही दोनों भाइयों को ठिकाने लगा दिया था। बाकी दारा शिकोह की आर्मी जो थी, हालांकि दारा शिकोह एक एफिशिएंट लीडर था, लेकिन कोई मैच नहीं था। aurangzeb एक बहुत एफिशिएंट मिलिट्री कमांडर था। जब दारा शिकोह हारा तो शाहजहां को बंदी बना लिया गया। aurangzeb ने शाहजहां को बेड़ियों में जकड़ के आगरा फोर्ट में बंदी बना लिया। वहां पे शाहजहां ने आठ साल बिताए। अल्टीमेटली सोलह सौ छाछठ में शाहजहां की मौत हो गई। शाहजहां की जो सबसे प्यारी बेटी थी जहानारा, उसने शाहजहां का ख्याल रखा। ऐसा बोला जाता है कि उस फोर्ट में जहां पे बंदी बनाया गया था शाहजहां को, वहां पे एक होल था, एक छेद था। उस छेद से वो ताजमहल को देखता था जिसने उस जिस जो उसने अपनी बीवी के लिए बनवाया था। अब देखिए कितना ट्रेजिक एंड हुआ है। aurangzeb ने मुराद बख्श से ये, देखिए भाइयों को मारा नहीं था, मुराद बख्श से ये हरा दिया था मुराद बख्श को, और ये एग्रीमेंट कर लिया था कि एम्पायर बांट लेंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ दोस्तों। एम्पायर बांटना तो छोड़, मुराद बख्श को सोलह सौ इकसठ में एग्जीक्यूट कर दिया। जैसे ही aurangzeb ने सत्ता संभाली, अपने भाइयों को मार दिया। aurangzeb एक कट्टर मुस्लिम था और उसने बोला आप शरिया लॉ लागू करवाएंगे। समूहगढ़ में भले ही दारा शिकोह को हार झेलनी पड़ी, लेकिन वो हारा नहीं था, वो वहां से भागा और बाद में दिल्ली गया, पंजाब गया और दारा शिकोह ने फोर्सेस को गैदर किया। शुजा और मुराद खत्म, इनका चैप्टर खत्म, खाली दारा शिकोह बचा था। दारा शिकोह को aurangzeb ने पहले ही बोल दिया था कि ये मुस्लिम है ही नहीं और जहां पे भी मिले इसको लेके आओ।
अभी भी दारा शिकोह एकदम रन पे, आउट रन पे हैं, कोई किसी को मिल नहीं रहा है, दारा शिकोह गए कहां? लेकिन एक जनरल ने दारा शिकोह को धोखा दे दिया और सोलह सौ अट्ठावन में दारा शिकोह को अरेस्ट किया। उसके बाद दारा शिकोह को दिल्ली लाया गया aurangzeb के पास। aurangzeb के पास जब लाया गया तो दारा शिकोह की ऐसी हालत की दोस्तों, aurangzeb ने दारा शिकोह को मरियल से हाथी पे बैठाया, उसको भिखारी के कपड़े पहनाए और उसको पूरी दिल्ली में घुमाया। पूरी दिल्ली में बहुत लोग उससे प्यार करते थे दोस्तों दारा शिकोह से। और जब दारा शिकोह का यह हाल देखा तो काफी लोग रोने लगे। बहुत सारे रूलर्स को काफी दुख हुआ क्योंकि उनको वो दिल से चाहते थे कि दारा शिकोह आ जाए, तख्त पे वही बैठे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और ये एक सबको मैसेज था कि आज के बाद अगर कोई भी विद्रोह किया तो उसका यही हाल होगा। और दस अगस्त सोलह सौ उनसठ, सिक्सटीन फिफ्टी नाइन में दारा शिकोह को एग्जीक्यूट कर दिया गया। जब तस्तरी में दारा शिकोह का सर aurangzeb के सामने पेश किया गया तो aurangzeb ने बोला कि मैं इस बदजात को देखना नहीं चाहता, हटा दो इसे। फिर वो सर जो है, शाहजहां बहुत प्यार करता था दारा शिकोह से। शाहजहां इस समय आगरा फोर्ट में बंदी बना हुआ है। दारा शिकोह का सर काट के शाहजहां को पेश किया गया। शाहजहां बताते हैं कि इतना रोया, इतना रोया कि उसमें लग लगा था कि रो रो के मर ही ना जाए। शाहजहां ही बचा था खाली, दारा शिकोह खत्म, मुराद बख्श खत्म, शाह शुजा खत्म, शाहजहां बता बचा। सोलह सौ छाछठ में शाहजहां की भी मौत हो गई। पूरा परिवार जो है aurangzeb ने बर्बाद कर दिया, पूरा का पूरा परिवार, और aurangzeb हो गया राजा। दिल्ली के तख्त पे aurangzeb बैठा। अब एक नया साम्राज्य बनेगा। अब aurangzeb के सामने फैमिली खत्म, वॉर ऑफ सक्सेशन में aurangzeb जीता। अब एक्सपेंशन शुरू होगा। सबसे पहले aurangzeb ने शरिया लॉ बोला कि आपसे शरिया लॉ ही अलाउ करेंगे हम, इस्लामिक लॉ चलेगा। सिक्सटीन सिक्सटी सेवेंटी नाइन से लेकर सत्रह सौ सात से तक बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स को रखा। अब देखो, aurangzeb के बारे में बोला जाता है कि काफी कट्टर था। aurangzeb ने इंपीरियल ब्यूरोक्रेसी को बहुत ज्यादा तवज्जो दी। You won't believe कि aurangzeb ने अपने ब्यूरोक्रेट्स में सबसे ज्यादा हिंदुओं को रखा। क्या विश्वास करेंगे? सिक्सटीन सेवेंटी नाइन से लेकर सोलह सौ अस्सी में आप पे शिवाजी का भी देहांत हो गया, तो सिक्सटीन सेवेंटी नाइन से लेकर सत्रह सौ सात तक बहुत सारे हिंदू ऑफिशियल्स को मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में रखा गया। बत्तीस परसेंट मुगल नोबिलिटी के, अगर पूरी मुगल नोबिलिटी की बात करें तो बत्तीस परसेंट हिंदू ब्यूरोक्रेट्स थे। आज तक इतना ज्यादा कभी नहीं हुआ।
और जिसमें बहुत सारे मराठास और राजपूत से, राजपूत थे। तो एक तरफ aurangzeb के बारे में जो इतना बोला जाता है वो पूरी तरीके से सच नहीं है। हालांकि हम ये भी बताएंगे कि वो कट्टर किस सेंस में था। इस्लामिक लॉ में, शरिया लॉ, aurangzeb अपने आप को defender of the Sharia law बोला जाता था। aurangzeb एक बहुत ही ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम रूलर था और aurangzeb ने अकबर का लिबरलिज्म बिल्कुल हट गया। मतलब इससे पहले जो मुगल एम्परर्स आए थे वो काफी लिबरल थे, सेक्युलर थे, लेकिन उससे बिल्कुल डाइवर्ट हो गया। नॉन मुस्लिम्स के aurangzeb ने वापस जजिया इंपोज कर दिया कि अगर आपको रिलीजियस एक्सपेडिशन पे जाना है तो आपको पैसे देने पड़ेंगे, टैक्स देना पड़ेगा। aurangzeb ने हिंदुइज्म को सप्रेस किया, बिल्कुल कन्वर्जन भी यहां पे हुए। aurangzeb ने शरिया को आ, क्या कहते हैं यहां पे आ, मतलब इंपोज किया, ऐसा था। aurangzeb ने हनाफी लॉ को कोडिफाई किया, जिसको फतवाहे आलमगीरी बोला जाता है। हनाफी लॉ को पता है ना, हनाफी क्या होता है? हनाफी स्कूल ऑफ थॉट जो है, ये जो सुन्नी स्कूल के चार ट्रेडिशनल स्कूल्स हैं, है ना, उसमें आता है एक हनाफी स्कूल, इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस का हनाफी स्कूल। अब्बासिड डायनेस्टी ने हनाफी स्कूल, मतलब जब अब्बासिड डायनेस्टी आई थी तब हनाफी स्कूल बहुत ज्यादा फ्लरिश किया था। तो अभी जो आपको मुस्लिम्स मिलेंगे ज्यादातर one third of the Muslim Hanafi school को फॉलो करते हैं। थोड़ा सा ये कट्टरता टाइप का है ये, ठीक है, ये स्कूल की बात करें तो यहां पे इसको इसने मतलब इस, अगर बात करते हैं कि इस्लाम की, तो इस्लाम का डिफेंडर बताता था और लॉ को कोडिफाई किया, जिसको फतवाए आलमगीरी बोला जाता था। मंदिरों और स्कूल को तोड़ा गया aurangzeb द्वारा, नॉन मुस्लिम्स की ड्रेस पे आक्रमण किए गए, जो मुस्लिम जैसा नहीं पहनावा रखते हैं उनको पनिश करो, ये aurangzeb ने अपने सूबादास को ऑर्डर दिए। गुरु तेग बहादुर जो नाइन्थ सिख गुरु थे ना, उनका सर काट दिया था, याद होगा आपको, मैंने लेक्चर लिया था। सिख और aurangzeb की कभी बनी ही नहीं। गुरु तेग बहादुर का सिर इसलिए काट दिया क्योंकि उन्होंने इस्लाम में कन्वर्ट होने से मना कर दिया था। मना करेंगे ही वो, लेकिन गुरु तेग बहादुर तो गुरु तेग बहादुर है। टस से मस नहीं हुए अपनी बात पे, ध्यान में मगन, कोई फर्क नहीं पड़ा। और धर्म के लिए, सही के लिए अपनी जान को भी कुर्बान कर दिया।
aurangzeb के ये जो कारनामे थे इसको एक बहुत ही कट्टर मुस्लिम, एक क्रूर शासक बनाते हैं। लेकिन aurangzeb ने ऑन the other hand कुछ हिंदू टेम्पल्स को ग्रांट्स भी दिए। टैक्सेशन पॉलिसी की बात करते हैं। aurangzeb के खिलाफ खाली एक ही बहुत ही महान योद्धा खड़ा हो पाया था, महाराज शिवाजी, जिसने aurangzeb की ईंट से ईंट बजा दी थी। टैक्सेशन पॉलिसी की बात करते हैं। जब aurangzeb पावर में आया तो इसने लगभग 80 टैक्सेस को खत्म कर दिया। जजिया को इसने रीइम्पोज किया, नॉन मुस्लिम्स पे मिलिट्री टैक्स लगाया, बहुत सारे टैक्सेस। देखिए इसमें नॉन मुस्लिम्स ज्यादा पिटे, जो हिंदू थे वो ज्यादा पिटे, ब्राह्मण्स ज्यादा पिटे, क्योंकि उन पे बहुत ज्यादा टैक्स लगाया गया। ठीक है, अगर आप बिजनेसमैन हो, मुस्लिम हो तो आपको रियायत दी जाएगी, नॉन मुस्लिम हो तो आपको रियायत नहीं दी जाएगी। हिंदू मर्चेंट्स को 5% का टैक्स देना पड़ता था और मुस्लिम मर्चेंट्स को आधा, 2.5% का टैक्स। टेम्पल्स और मॉस्क पे, मंदिर और मस्जिद पे इसकी क्या पॉलिसी थी? aurangzeb ने लैंड ग्रांट्स दिए, जैसा कि मैंने बताया aurangzeb ने मंदिरों को तोड़ा, लेकिन on the other hand aurangzeb ने लैंड ग्रांट्स भी दिए हैं। देखिए aurangzeb एक रिलीजियस राजा था, तो जो श्राइन्स ऑफ वर्शिप होती थी, मतलब जहां पे पूजा की जाती थी, जहां पे इबादत की जाती थी, वहां पे इसने लैंड ग्रांट्स दिए, इसने ग्रांट्स दिए, पैसे दिए, लेकिन on the other hand parallel इसने डिस्ट्रक्शन भी किया इस तरीके का। aurangzeb के रिकॉर्ड में यह मिलता है कि इसने फरमान जारी किए कि मठ बनाओ, चिश्ती श्राइन्स बनाओ, गुरुद्वाराज बनाओ, महाकालेश्वर टेम्पल जो उज्जैन में है वहां पे भी ग्रांट गया, देहरादून में गुरुद्वारा, बालाजी टेम्पल हो गया, उमानंद टेम्पल हो गया, वहां पे भी गया। तो aurangzeb ने ये ऑर्डर्स दिए और मस्जिद भी बनवाए। लेकिन 1669 में aurangzeb का एक ऐसा ऑर्डर आया जिसने सारे हिंदुओं की आस्था को हिला के रख दिया। जब इसने काशी विश्वनाथ टेम्पल, जो कि 2000 साल पुराना टेम्पल था, सितंबर 1669 में इसने तोड़वा दिया। ये एक बहुत ही एक ऐतिहासिक ब्लंडर बोली जाती है इसे, जो aurangzeb ने कर दी। विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ टेम्पल वाराणसी को राजा मान सिंह ने इसको स्टैब्लिश किया था, मतलब बहुत सारे ग्रांट्स आते रहते थे। ऐसा बोला गया था कि काशी विश्वनाथ टेम्पल से, क्योंकि देखिए उस समय महाराज शिवाजी बुरी तरीके से चढ़े हुए थे aurangzeb के ऊपर, तो जब यह पता चला aurangzeb को कि क-, या इस मंदिर के द्वारा महाराज शिवाजी भागे हैं, एस्केप किए हैं, तब हम ये देखते हैं कि aurangzeb ने इस पूरे मंदिर को ही तोड़वा दिया।
जाट रिबेलियन हुआ जब मथुरा में, तब भी हम देखते हैं aurangzeb ने रिबेलियंस को सप्रेस किया और केशव देव टेंपल जो है वो तोड़वा दिया। और बहुत सारे प्रोमिनेंट टेंपल 1679 आते आते खांडेल, उदयपुर, चित्तौड़, जोधपुर यहां पे तोड़वा दिए गए। गोलकुंडा में जो जामा मस्जिद है उसको भी तोड़वाया। अब आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि देखिए सिंपल सी पॉलिसी थी aurangzeb की, या तो हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ हो। जो भी रीजन रिबेल करता था aurangzeb के खिलाफ वो उस पूरे एरिया को खत्म कर देता था, फिर वो चाहे मुस्लिम हो चाहे नॉन मुस्लिम हो। बनारस में aurangzeb ने शरिया इन्वोक कर दिया और यह बोला कि हिंदुओं को स्टेट प्रोटेक्शन मिलेगी और टेंपल को अब तोड़ा नहीं जाएगा, इस तरीके का। तीसरा पॉइंट है एग्जीक्यूशन ऑफ ओपोनेंट्स। सबसे पहले तो दारा शिकोह, फिर उसका भाई मुराद बख्श, गुरु नानक, सॉरी, अरे I am really really sorry, Guru Tegh Bahadur, second Maratha Chhatrapati king Sambhaji को भी बहुत ही ब्रूटली एग्जीक्यूट किया था aurangzeb ने। मुस्लिम लीडर्स को भी यहां पे aurangzeb ने क्या कहते हैं कि एग्जीक्यूट किया था। 1675 में गुरु तेग बहादुर को बुलाया aurangzeb ने, घर पे अपने बुलाया, अपने महल में बुलाया। और जब aurangzeb ब्लास्फेमी लॉ, मतलब aurangzeb को यह पता चला, पता क्या चला, ये आरोप लगाया गुरु तेग बहादुर पे कि तुमने तो इस्लाम की अवहेलना की है तो तुमको मार दिया जाएगा, उनको एग्जीक्यूट किया। बत्तीसवें दाई अल मुतलाक एब्सोल्यूट मिशनरी, जो दाऊदी बोहरा सेक्ट ऑफ मुस्लिम्स हैं, उनको एग्जीक्यूट किया गया। उस समय गवर्नर ऑफ गुजरात थे, अगेन हेरेसी के लिए। तो aurangzeb ने अपने ओपोनेंट्स को, जो भी उसके सामने खड़ा होता था, खत्म कर देता था। मुगल एम्पायर को इसने बहुत ज्यादा एक्सपैंड किया। आप देख ही सकते हो, आप मैप, अच्छा मैंने मैप लगाई, ये देखो पूरा साउथ इसने जीत लिया था, और मतलब जीत क्या लिया था, काफी साउथ तक चला गया था ये। और लद्दाख में भी इसका मतलब ये वैसे ही अकबर ने, अकबर और शाहजहां ने थाली में सजा के aurangzeb को सब दे दिया था, ये चीज थी। मराठाओं से कभी जीत नहीं पाया aurangzeb. सोलह में aurangzeb ने श्रेष्ठ खान को बंगाल का सूबेदार बनाया। ढेर सारे मिलिट्री इक्विपमेंट्स भी aurangzeb ने मंगवाए। और वॉर एलिफेंट्स की बात करें तो aurangzeb के पास वॉर एलिफेंट्स बहुत सारे थे, ढेर सारे। आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो aurangzeb aurangzeb बहुत ज्यादा आर्ट एंड कल्चर में तो नहीं था, लेकिन फिर भी उसने कुछ चीजों को किया, मतलब जैसे लाहौर बादशाही मस्जिद को उसने बनवाया, बीपी का मकबरा औरंग, औरंगाबाद में बनवाया, इस्लामिक कैलीग्राफी को aurangzeb ने ही पेट्रोनाइज किया था, ठीक है। आर्किटेक्चर, इनके पिताजी तो शाहजहां, तो आपको पता ही है कि जहां जाते थे बिल्डिंग बनवाते रहते थे। मार्बल का शानदार काम शाहजहां ने किया है। जो मुगल आर्किटेक्चर है वो शाहजहां में तो बहुत फला फूला ना, शाहजहां के समय में पर्शियन स्टाइल रहती थी उसमें, राजस्थानी स्टाइल रहती थी, लेकिन aurangzeb बिल्कुल उल्टा था। aurangzeb भाई वॉरियर किस्म का, उसका दिमागी वैसा चलता था, कट्टर किस्म का आदमी, उसको आर्किटेक्चर आर्किटेक्चर में कुछ कोई ध्यान ही नहीं था। कहता ये सब बकवास है, क्या है, जो बना है वो ठीक है। हालांकि मोती मस्जिद औरंगज़ेब ने बनवाई, छोटी सी मोती मस्जिद रेड फोर्ट में ही। आप भी अगर, अगर अभी आप जाएंगे रेड फोर्ट तो आपको, आप देखते होंगे वहां पे मोती मस्जिद जो है ना, वो aurangzeb नहीं बनवाई है। बादशाही मस्जिद लाहौर में बनवाई, बनारस में मस्जिद बनवाई ज्ञानवापी, आपको पता ही है, अभी जिस पे काफी विवाद भी हो रहा है। कश्मीर में मस्जिद बनवाई, बीपी का मकबरा बनवाया, लेकिन कोई खास एज सच इंटरेस्ट नहीं था, इंटरेस्टेड नहीं था aurangzeb आर्किटेक्चर में। ओके, टेक्सटाइल इंडस्ट्री अगर बात करें तो ये aurangzeb के समय में बहुत ज्यादा फली फूली और काफी ज्यादा टेक्सटाइल्स या कपड़े का कारोबार aurangzeb ने काफी फैला है। इसमें पश्मीना शॉल्स की बात करें तो दूर दूर तक गई, वो बाहर बेची जाती थी, वो पैठानी हो गया, मुशरू हो गया, ये सब हिमरू हो गया, कमाल। फॉरेन रिलेशंस aurangzeb के बहुत बढ़िया थे, अरब से रिलेशन बहुत, क्योंकि भाई कट्टर मुस्लिम था तो इधर अरब के रूलर्स जो हैं वो बहुत ज्यादा, जो धर्म गुरु हैं वो बहुत ज्यादा फेवर करते थे। उज़्बेक से अच्छे रिलेशन थे, aurangzeb ने उज़्बेक रूलर को रिकॉग्नाइज किया था पहली बार, बल्कि अगर आप इतिहास में जाए तो उज़्बेक से बहुत अच्छे रिलेशंस नहीं थे। सफाविद डायनेस्टी से बात करें तो सफाविद डायनेस्टी से रिलेशन जो थे वो बहुत ही टेंस रहते थे, क्योंकि aurangzeb को उनसे खतरा था। इस समय East India Company, French East India Company भी थी। जितनी भी ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो मुगल्स को बहुत गिफ्ट देती थी, इसलिए रिलेशंस बढ़िया थे। अब आखिरी बात करते हैं हम रिबेलियंस की। रिबेलियंस में सबसे पहले होता है जाट रिबेलियन। जाट रिबेलियन की बात करें, देखिए वैसे तो aurangzeb के समय में हिंदुओं ने बहुत रिबेल किया, मराठा, राजपूत, भले ही हिंदुओं को बहुत उसने इंपॉर्टेंट पोजीशंस दी, लेकिन रिबेलियन भी सबसे ज्यादा हुआ है। सिखों, सिखों की तो हालत बहुत ही खराब थी। 1669 में हिंदू, हिंदू के जाट पेजेंट्स भरतपुर में रिबेल कर गए और भरतपुर स्टेट को आजाद घोषित कर दिया। 1659 में शिवाजी ने सरप्राइज अटैक, शिवाजी ने तो खैर बैंड बजाई दी थी, वो तो मैंने कई बार बताया ही आपको। 1679 में यहां पे राठौर क्लैन ने aurangzeb के खिलाफ विद्रोह कर दिया। 1672 सतनामी सेक्ट ने विद्रोह कर दिया, हम देखते हैं नारनौल में बहुत बड़ा विद्रोह हुआ। 1671 में बैटल ऑफ सराय घाट लड़ी गई Mughal empire against Ahom kingdom, जो कि एक बहुत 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 बड़ी बैटल मानी जाती है। बैटल ऑफ सराय घाट, आपने इसका नाम भी सुना होगा, अहोम किंगडम। ये एक नेवल बैटल थी मुगल एम्पायर और अहोम किंगडम के बीच में। अहोम किंगडम के बारे में पता है ना, आसाम में अहोम किंगडम था 1228 से लेकर 1826 तक। बड़े बहादुर लोग थे ये। आज जो आप पूरा आसाम देख रहे हैं, पूरा नॉर्थ ईस्ट एरिया, वह अहोम किंगडम के अंदर था। 600 साल तक इनका जो रूल था वो शानदार था। और यहां पे दोस्तों aurangzeb के खिलाफ यहां पे इन्होंने युद्ध छेड़ दिया। हालांकि गलती यहां पे aurangzeb की थी। दोस्तों ये इतनी बेहतरीन स्टोरी अहोम की, मैं आपको, मैं इस पे सोच रहा हूं सेपरेट लेक्चर ले आऊं। मुगलों की आर्मी बहुत बड़ी, 1671 में ये बैटल हुई, बहुत बड़ी मुगलों की आर्मी, और अहोम की आर्मी छोटी, वीकर। उसके बावजूद दोस्तों नाको चने चबवा दिए, गुरिल्ला वॉर टैक्टिक्स और गजब का साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, जो स्ट्रेटजी बनाई यहां पे, मुगलों को मुंह की खानी पड़ी, अहोम जीत गए। गजब, बैटल ऑफ सरायघाट शानदार। हालांकि अगर लार्जर पार्ट में देखें तो अहोम एम्पायर और मुगलों के बीच में काफी समय से दिक्कतें चल रही थी, तो वो मैं सेपरेट लेक्चर में कवर कर दूंगा, ठीक है। अहोम के अगर आप इस किंगडम के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, बताएं, ठीक है। फिर सतनामी सेक्ट हो गया, सिखों ने बहुत ज्यादा अपोज किया। भाई नाइन्थ गुरु गुरु तेग बहादुर को आपने उनका सर कलम कर दिया, तो कैसे सिख तो बहुत, गुरु गोबिंद सिंह फिर जब आए तो वहां पे भी सिचुएशन बहुत खराब हो गई थी, है ना। तो मुगलों की और सिखों की बहुत बनी नहीं है, बड़ी दिक्कतें हुई, और aurangzeb के बाद तो और ज्यादा दिक्कतें हुई। फिर जाके सिख एम्पायर बहुत बड़ा फुल फ्लेज्ड सिख एम्पायर 1799 में बनाए। तो जो लोक कथाएं उसमें भी हमको सुनाई देता है। पश्तून ने भी बहुत ज्यादा अपोज किया, काफी कई बार रिबेल हुए। ओके, तो अब हम बात करते हैं डेथ की। फाइनली 1689 पे अब हम सीधा कूदेंगे। गोलकोंडा की कॉन्क्वेस्ट के बाद मुगल ने साउथ में एक्सपैंड करना शुरू किया, 4 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, लगभग 40 लाख स्क्वायर किलोमीटर अपने में जोड़ लिया। aurangzeb ने भले ही डेक्कन को जीत लिया, लेकिन दोस्तों उसकी कॉस्ट बहुत बड़ी थी। aurangzeb ने बहुत कुछ गंवा दिया, बहुत बुरी हालत हो गई थी। और aurangzeb फिर एक्सपैंड करता रहा, बाद में बीमार पड़ा, बहुत बुरी तरीके से बीमार पड़ा। और अहमदनगर 3 मार्च 1707 में 88 साल की उम्र में aurangzeb की अहमदनगर मिलिट्री कैंप में ही मौत हो गई, भिंगार में। ये चीज थी। उसके पास खाली 300 रुपए था जब उसकी मौत हुई थी, जो बाद में उसने चैरिटी को दे दिया था। जिंदा पीर भी aurangzeb को बोला जाता है। aurangzeb ने ताउम्र कोई ज्यादा लग्जरी नहीं अटेंड किया, ऐसा बात, aurangzeb जमीन पे सोता था, वो अपने लिए कभी बहुत बिस्तर, बहुत वो मखमली बिस्तर नहीं लगाता था। ये aurangzeb के बारे में मशहूर है। उसने बहुत, मतलब ऐसे कहते हैं ना कि बड़ी लग्जूरियस लाइफ उसने कभी जी नहीं, ऐसा है।
तो aurangzeb का वैसे आपको नाम बता देता हूं, ओरिजिनल नेम aurangzeb का कुछ और है, aurangzeb तो बाद में पड़ा। वैसे aurangzeb को आलमगीर भी बोला जाता है, मोहम्मद मोइनुद्दीन या मुहीउद्दीन भी इसको बोला जाता है। तो ये हिसाब किताब था दोस्तों aurangzeb का, ठीक है, ये इनकी ग्रेव है। अब सवाल ये उठता है कि क्या aurangzeb क्रूर राजा, उसकी biography मैंने आपको पूरी बता दी, aurangzeb क्या एक क्रूर राजा था या फिर एक कुशल शासक था, ये आपको डिसाइड करना है। फिलहाल मैंने आपको एक एक चीज aurangzeb के बारे में बता दी है। कल हम बात करेंगे महाराज शिवाजी के बारे में। बाकी जिनकी भी बायोग्राफीज आपको चाहिए, आप बोलेंगे सर aurangzeb से क्यों शुरू कर रहे हैं, एक तो थोड़ा ये अभी न्यूज में है, दूसरी चीज इसलिए भी क्योंकि, अ, आप मुझे बहुत रिक्वेस्ट आती रहती कि आपने आखिरी चार मुगल एम्परर्स की biography कवर नहीं की, तो मेरी वो कोशिश रहेगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. और यार चैनल को सब्सक्राइब करो, Study Glows पे आपको pdf मिल जाएगी, लेकिन चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। Thank you so much, ताकि आपको मैं कोई भी biography अपलोड करूं नोटिफिकेशन सबसे पहले आए।